हर रोज़ नई कहानी सुनने के लिए सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। आज की कहानी भी अकबर बीरबल पे ही आधारित है। इस बार अकबर के राज दरबार में एक पंडित जी आए थे। वो अपने सवालों के साथ आए थे। तब अकबर ने ये बात सुनते ही बीरबल को उन आगे कर दिया और उसे कहा कि पंडित जी के सवालों का जवाब दीजिए। तब बीरबल ने कैसे उन्हें अपने जवाबों से संतुष्ट किया, जानने के लिए सुन लीजिए पूरी कहानी। उससे पहले हेलो जी, welcome, आप सभी का स्वागत करती हूँ Hindi kahaniyan चैनल में और मैं हूँ तृप्ति। एक दिन की बात है, बादशाह अकबर की राज्यसभा में एक ज्ञानी पंडित आए हुए थे। वह कुछ सवालों के जवाब बादशाह से जानना चाहते थे, लेकिन बादशाह के लिए उनके सवालों का जवाब देना मुश्किल हो गया। इसलिए उन्होंने पंडित के सवालों के जवाब देने के लिए बीरबल को आगे कर दिया। बीरबल की चतुराई से सभी वाकिफ थे और सभी को उम्मीद थी कि बीरबल पंडित के हर सवाल का जवाब आसानी से दे सकते हैं। पंडित ने बीरबल से कहा, मैं तुम्हें दो विकल्प देता हूँ। एक, या तो तुम मुझे मेरे सौ आसान सवाल के जवाब दे दो या फिर मेरे एक मुश्किल सवाल का जवाब दे दो। बीरबल ने सोच विचार करने के बाद कहा कि मैं आपके एक मुश्किल सवाल का जवाब देना चाहता हूँ। फिर पंडित ने बीरबल से पूछा, तो बताओ मुर्गी पहले आई या अंडा? बीरबल ने तुरंत पंडित को जवाब दिया कि मुर्गी पहले आई। फिर पंडित ने उनसे कहा कि आप इतने श्योरिटी के साथ कैसे कह सकते हैं कि मुर्गी ही पहले आई? इस पर बीरबल ने पंडित से कहा कि यह आपका दूसरा सवाल है, मुझे आपके एक सवाल का ही जवाब देना था। ऐसे में पंडित बीरबल के सामने कुछ बोल नहीं पाए और बिना बोले ही दरबार से चले गए। बीरबल की चतुराई और अक्लमंदी को देखकर अकबर हमेशा से ही खुश थे और इस बार भी बहुत खुश हुए। इससे बीरबल ने साबित कर दिया कि बादशाह अकबर के दरबार में सलाहकार के रूप में बीरबल का रहना कितना ज़रूरी है। तो इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि सही तरह से दिमाग लगाने और संयम रखने से हर सवाल का जवाब और हर समस्या का हल मिल सकता है। अगर आज की कहानी थोड़ी भी पसंद आई हो तो उसे लाइक कर ज़रूर करिएगा, उस पर कमेंट ज़रूर करके बताइएगा कि ये कोशिश कैसी रही और चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलेंगे नई कहानी के साथ, तब तक के लिए बाय।